बुद्धवार को बियल सेंट्रल वरिष्ट माध्यमिक पाठशाला कुनिहार में चल रहे साथ दिवसिय एनसस शिविर के तीसरे दिन की शुरुवात स्वयम सेवकों ने मार्च पास्ट से की. इस दिन सभी एनस स्वय सेवकों ने एनसस प्रभारी पुनम शर्मा और शारीरिक शिक्षक अमर्देव के साथ तालाव मंदिर में पूजा की पुजारी के द्वारा स्वयम सेवकों धार्मिक घ्यान दिया गया. रैली के माध्यम से लोगों को नशाना करने के बारे में जागरूप किया वो लोगों से विचारों का आदान प्रदान किये और इसके बाद स्कूल के परिसर की सफाई की दोपहर के भोजन से पूर्व नागरिक चिकित साल्य कुनिहार सेडा दीपिका ने श्रोत व्यक्ति के रूप में शिर्कत की और इनेसेस प्रभारी पूनम शर्मा, स्वयम सेवकों और प्रधानाचार्य पुर्शोतम लाल द्वारा भव्य स्वागत किया गया विद्याले प्रधनाचार्यपुर्शोतमलाल, मुख्याध्यपिका, सुष्मा शर्मा और एनेसेस प्रभारी पूनम शर्मा ने डॉक्टर दीपिका को एनेसेस कैप बेच और सम्रिती चिन्ह देकर सम्मानित किया दीपिका चोहान ने सभी एनेसेस स्वयम सेवकों को एनेसेस शिविर की बधाय दी और अपने सम्बोधन में COVID-19 बिमारी के लक्षन उससे से बचने के उपाए, विभिन प्रकार की बिमारियों, खान पान, शारीरिक गतिविधियों आदी के बारे में के बारे में जानकारी प प्रस्तुत किये, जिसके माध्यम से अनेकता में एकता का संदेश दिया, मंच का संचालन करते हुए अध्यपिका ज्योतिका शर्मानेडा, दीपिका चोहान का इस एनेसिस शिविर में बचों के साथ ज्यान सांजा करने के लिए धन्यवाद व्यक्त की, इस अवसर पर परकी लाइफ होती है, वो त्रस्टू तक होती है, इसके बाद आप बहार चाती हो, पोसल्स में रहती हो, पॉलिश में चाहोगे, कोई एंगिनरिंग करेगा, कोई मेडी मेचाएगा, कोई डॉक्तर बनेगा, तो एक नई लाइफ यहां से स्टार्ट होती है, ठीक है ना, तो उसमें ख्याओता है कि आपको बाहर और बच्चों के साथ कैसी रहना है, चीज से अपने आपको कैसी उसमें अपना एक काम करना, एक लिमिटेट सोर्स से, ठीक है ना, और दूसरा होता है कि आपकी फिर्स होती है, आपने इन एक्तिविटी से आपको यही सिखाया जात नेखाने मोरे शापको करना गूरस होती इन टल्स कामा क्या है, ना उटेत कinge एक क्यातिक है, ना एक्तिबट एको काम तुत का बाहर Kita के रहना है कि शापने के एक्तिशन दूसाओंफ़ टोल्सिटन है कि आपको ऑ्कछों से जापको, सुने होत्या हैständ झापकों में स to visit our school to bless the NSS volunteers. One thing more, our NSS volunteers and NCC pediatrics had to go to hospital for medical check-up.